नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Piyush Zaveri और आज हम सीखेंगे English text book standard 10 unit number 3 an interview with Arun Krishnamurthy. Arun Krishnamurthy के साथ मुलाकात पार्ट 2। दोस्तों, पार्ट 1 में हमने सीखा कि 17 साल की उम्र में Arun Krishnamurthy ने एक एनजीओ की स्थापना की और उनके घर के बाजू में आए हुए तालाब को साफ करने के कार्य से शुरू करके एक पर्यावरणविद बने। दोस्तों, Arun Krishnamurthy के साथ की गई मुलाकात को आगे बढ़ाते हैं और शुरू करते हैं part 2। Did you feel any hesitation in quitting a well-paying job and venturing into this full time? अच्छी तनख्वाह देने वाली नौकरी छोड़ते समय और पूरे समय के इस साहस को शुरू करते समय क्या आपको कोई हिचकिचाहट हुई थी? What were the options you weighed before you arrived at your decision? आपके इस निर्णय पर आने से पहले आपने कौन से विकल्प पर भार दिया, यानी किस बात को ज्यादा महत्व दिया? इस प्रश्न के उत्तर में Arun Krishnamurthy कहते हैं, It is always good to decide in favor of what you really love to do. आपको जो काम करना पसंद हो उसी की तरफदारी में निर्णय लेना हमेशा अच्छा होता है। I quit my job at Google. मैंने अपनी गूगल की नौकरी छोड़ी, बट लेकिन I still keep in touch with my friends there. लेकिन वहाँ के दोस्तों के संपर्क में मैं अभी भी हूँ। So only my duties at Google have come to an end, not my emotional bond. इस तरह देखें तो गूगल के प्रति मेरे कर्तव्य, मेरे कार्य का ही केवल अंत आया है, मेरी भावना से जुड़े हुए संबंधों का नहीं। Next paragraph.
I understood that I had to leave the job at that minute in 2010. मैं समझता था कि मुझे साल 2010 में उस समय नौकरी छोड़नी ही थी। Or else I would never be daring enough to do so. अगर उस समय मैंने नौकरी नहीं छोड़ी होती, अगर ऐसा नहीं किया होता, तो मैं कभी भी ऐसा साहस नहीं कर पाता। I could not sit back and enjoy life when environmental damage was happening on such a large scale. जब इतनी बड़ी मात्रा में पर्यावरण को नुकसान होता हो और मैं ऐसे ही बैठकर जिंदगी की मजे नहीं ले पाता। I wanted to do something. मैं कुछ करना चाहता था। And that something needed my full attention. और उसमें मुझे पूरी तरह से ध्यान की आवश्यकता थी, यानी पूरी तरह से मुझे ध्यान देने की जरूरत थी। सो, इसलिए I left Google for EFI. इसलिए मैंने EFI के लिए, EFI की वजह से गूगल छोड़ा। Next paragraph. What kind of garbage do people throw into water bodies? पानी के स्रोत, जलाशयों में लोग किस प्रकार का कचरा फेंकते हैं? How do you deal with the removal of this garbage once you clean the water body? एक बार आप पानी के इन स्रोत को, इन जलाशयों को, जलाशय के कचरे को निकाल देते हो, फिर उस कचरे का क्या करते हो? इसके उत्तर में Arun Krishnamurthy कहते हैं, everything from a diaper to worn out slippers, we find everything in our lakes. सब कुछ, डायपर से लेकर पुराने स्लीपर, चप्पल तक सभी चीजें हमें तालाब में से मिलती है। This is so disturbing because it is water and water is the basis of life. ये सब बहुत ही परेशान करने वाला है क्योंकि यह पानी है और पानी जीवन का आधार है। How can we not care for this water bodies? ऐसे जलाशयों की हम देखभाल क्यों ना कर सकते हैं? We use this garbage for landfill with no or minimal exposure to the outside environment. हम ऐसे कचड़ों के, ऐसे कचड़ों को ऐसी जगह पर गाड़ते हैं कि बाहर के पर्यावरण को कम से कम नुकसान हो। We ensure that the lake area and water holding are free of garbage. हम इतना ख्याल रखते हैं कि तालाब और पानी के दूसरे स्रोत को बिना कचरे का बनाए, सो that जिससे birds, frogs and snakes can live in peace, जिससे पंछी, मेढक और सांप शांति से रह पाए, शांति से जी सके। Next paragraph. How many days does it take to clean a large lake? एक बड़े से तालाब को साफ करने में कितने दिन लगते हैं? Do you use any special equipment for cleaning and safety? सफाई और सुरक्षा के लिए आप कोई विशिष्ट प्रकार के साधनों का उपयोग करते हो? Depending on the size of the lake and the amount of garbage. तालाब का कद और कचरे के प्रमाण पर निर्भर करता है। It can take anywhere between 5 days and 3 months to completely clean a lake. 5 दिन से लेकर 3 महीने तक का समय पूरे तालाब को साफ करने में लग सकता है। We have our tools like rakes and spades. हमारे पास दांती और फावड़ा जैसे साधन है। Next paragraph. What kind of protective gear do you use? सुरक्षा के किन साधनों का आप उपयोग करते हो? Can you describe the cleaning process briefly? क्या आप सफाई का काम किस तरह से करते हो, यह इस प्रक्रिया को संक्षिप्त में बताएंगे?
उसके उत्तर में Arun Krishnamurthy कहते हैं, वी वेयर नोज मास्क, हम नाक पर मास्क, सैनिटरी ग्लोव्स, हाथ में ग्लोव्स, मोजा पहनते हैं, and carry rakes and spades with which we collect the garbage, और दांती और फावड़ा से हम कचरा इकट्ठा करते हैं, and dump it into collection buckets, और संग्रहित करने वाली टोकरी में उसे डालते हैं, which are taken to the garbage truck, जिसे कचरा ले जाने वाली ट्रक तक पहुंचाया जाता है। We also use heavy machinery like earth movers and Poclain to desilt the lake and clear the weeds and shrubs that are harmful. हम अर्थ मूवर्स और पॉकलेन जैसे बड़ी मशीनरी का भी उपयोग करते हैं, जिसे तालाब को साफ करने में और नुकसान पहुंचाने वाले पौधे, लता को दूर करने के लिए इन मशीनरी का उपयोग करते हैं। Next paragraph. What, in your opinion, can children and young adults do for the environment? In your opinion, आपकी राय में, what can children and young adults do for the environment? आपकी राय में पर्यावरण के लिए बच्चे और युवा क्या कर सकते हैं? What could be a small beginning by all of us in terms of protecting the environment? पर्यावरण को बचाने के लिए छोटी सी शुरुआत के रूप में हम क्या कर सकते हैं? फर्स्टली, सबसे पहली बात, we should all stop throwing trash outside our homes. सबसे पहली बात कि हम सबको हमारे घर से बाहर कचरा फेंकना बंद कर देना चाहिए। नेक्स्ट, दूसरी बात, we should reduce the amount of trash we generate. हमें हो सके उतना कचरे का प्रमाण कम करना चाहिए।
Straws, tissues, wrappers, batteries, fast food junk, all these end up in lakes and they come from our homes. Straw, tissue paper, wrappers, battery, fast food का कचरा, ये सब हम तालाब में फेंकते हैं। And they come from our homes, और यह सब हमारे घर में से आता है। If we can reduce the amount of garbage at home, अगर हम अपने घर के कचरे को कम करेंगे, and if we can dispose all garbage safely, और सारा कचरा सुरक्षित रूप से दूर करेंगे, तो that itself is a great deal, तो यह एक बहुत बड़ा काम, एक महान कार्य होगा। Every student is welcome to volunteer with us in helping the environment. पर्यावरण को मदद करने के लिए, स्वयं सेवक बनने के लिए सभी विद्यार्थियों का स्वागत है। Next paragraph. How much time do school going children need to devote in say a week for an environmental cause? पर्यावरण के लिए स्कूल जाने वाले बच्चों को हफ्ते में कितना समय देने की जरूरत है? यानी अगर स्कूल जाने वाले बच्चे पर्यावरण के कार्य में मदद करने की इच्छा रखते हैं तो उनको कितना समय हफ्ते में देना पड़ेगा? इसके उत्तर में Arun Krishnamurthy कहते हैं, 4 hours a weekend, that is 2 hours on Sundays and 2 hours on Saturdays. हफ्ते में 4 घंटे, 2 घंटे रविवार को और 2 घंटे शनिवार को। This small beginning is more than enough to ensure larger participation later. ये छोटी सी शुरुआत बाद में बड़ी साझेदारी के साथ सहयोग के लिए काफी है। Next paragraph.
How can students and schools join your fraternity? विद्यार्थी और स्कूल आपके कार्यक्रम में किस तरह से जुड़ सकते हैं? Do you have any programs to introduce your work to them? उन्हें आपके कार्य के बारे में, आपके कार्य के बारे में उनको जानकारी देने के लिए कुछ कार्यक्रम करते हो? यस, जी हाँ। We offer fellowships to interested students. दिलचस्पी रखने वाले विद्यार्थियों को हम उनकी मर्जी से जुड़ने के लिए कहते हैं। Our program looks at young animal lovers, young wildlife photographers, filmmakers, theatre artists and scientific researchers. युवा प्राणी प्रेमी, युवा वन्यजीव फोटोग्राफर्स, फिल्म बनाने वाले, फिल्म कलाकार और वैज्ञानिक संशोधकों के लिए हमारे कार्यक्रम होते हैं। We give them training in these areas. इस बात की हम उन्हें ट्रेनिंग देते हैं, उन्हें प्रशिक्षण करते हैं। And get them actively involved in all our work. और हमारे सभी कार्यों में उन्हें शामिल करते हैं। Our youngest volunteer is in class 3. हमारा सबसे छोटी उम्र का स्वयंसेवक तीसरी कक्षा में है।
Hi, uh, my name is Arun Krishnamurthy and I run the Environmentalist Foundation of India. We are a wildlife conservation and habitat restoration group based out of Chennai, and we work in 9 cities. Our main focus is protecting wildlife and the places where these animals live. So we are right now at the Keelkattalai Lake in South Chennai, a lake which we are trying to restore with the help of the government of Tamil Nadu, the PWD department, and we even have, uh, the support from the Rolex Foundation for the same.
दोस्तों, यहाँ पर ये यूनिट समाप्त होता है। दोस्तों, आप भी अपने आसपास सफाई बनाए रखिए, क्योंकि स्वच्छता में प्रभुता है और स्वच्छता से ही तंदुरुस्ती रहती है। ऐसी ही अच्छी सोच के साथ मैं उम्मीद रखता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर सच में आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे ज़रूर लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर करें।
और अभी तक आपने मेरी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले नए वीडियोस की जानकारी आपको मिलते रहे और ऐसे ही आप अभ्यास कर पाओ। ओके, तो ऐसे ही मज़ेदार वीडियोस लेकर बहुत जल्द वापस मिलेंगे। बाय।